पाँच सितंबर यानी रविवार को मुजफ्फरनगर में किसान महापंचायत होगी। पंजाब, हरियाणा के साथ तमाम प्रदेशों से किसानों का पहुंचना शुरू हो चुका है। लाखों की भीड़ होने का दावा है। पुलिस प्रशासन ने भी पुख्ता प्रबंध किए हैं। इस महापंचायत पर पूरे देश की निगाहें हैं, क्योंकि राजनीति को लेकर कोई बड़ा निर्णय हो सकता है। यूपी में अगले साल चुनाव है और ज्यादा वक्त नहीं बचा है। बंगाल में जिस तरह भाजपा की हार हुई थी, उससे किसान संगठनों का उत्साह बढ़ा। हार के कारण कुछ भी रहे हों, लेकिन किसान संगठनों का तो मानना यही रहा कि किसान आंदोलन भी बड़ा फैक्टर रहा। Rakesh tikait कई बार कह चुके हैं कि दिमागी बुखार की बंगाल में दवाई दी गई। दरअसल महापंचायत में निर्णय को लेकर तरह-तरह की चर्चा है। अब देखना होगा कि क्या फैसला होता है। सियासत में किसान संगठनों, खासकर भाकियू की क्या भूमिका रहती है, क्या सीधे तौर पर राजनीति में प्रवेश होगा? हालांकि जो भी निर्णय होगा वह Sanyukt Kisan morcha लेगा। इस बीच सी वोटर्स और एबीपी के सर्वे ने तो भाजपा को राहत दी है, लेकिन सर्वे तो निराधार भी साबित होते रहे हैं। बंगाल उसका उदाहरण है। किसान नेता समित मलिक का कहना है कि 2013 में सितंबर माह में ही मुजफ्फरनगर में हुई पंचायत के बाद भाजपा के पक्ष में माहौल बना था। आठ साल बाद मुजफ्फरनगर से ही भाजपा के खिलाफ माहौल बनेगा। किसानों में सरकार के खिलाफ भारी आक्रोश है, जो महापंचायत में लाखों की भीड़ के रूप में दिख भी जाएगा। वहीं किसान महापंचायत में सभी वर्ग का सहयोग मिल रहा है। किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सवित मलिक को बुलाकर शामली जिले में मुस्लिम समाज के लोगों ने तन मन धन से सहयोग की बात कही है। किसान उत्साह से लबरेज हैं। हरियाणा, पंजाब से बड़ी संख्या से शनिवार को ही किसान मुजफ्फरनगर पहुंच गए हैं। किसानों के देश में और भी महापंचायत हुई है, खासकर कृषि कानूनों के विरोध में आंदोलन शुरू होने के बाद 26 जनवरी को दिल्ली में जो कुछ हुआ था वह सभी को पता है। लेकिन मुजफ्फरनगर की यह पंचायत अन्य पंचायतों से खास है, क्योंकि तैयारी युद्ध स्तर पर की गई है। Naresh tikait तो इसे धर्म युद्ध बता रहे हैं। अब खास होगा क्या, इसके लिए कुछ घंटों का इंतजार करना होगा। हर खबर और चैनल के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सुझाव हमें देने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।